नमस्कार प्यारे दोस्तों, देखिए हम इस वीडियो में rajasthan gk के 50 महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं। और देखिए ये अपना Bstc का जो 2018 में पेपर हुआ था दोस्तों, कब हुआ था? दो, 2018 में। दो, 2018 में जो प्रश्न पूछे गए हैं rajasthan gk के, ये इस वीडियो में देखेंगे। तो देखिए Bstc exam के लिए ये आपके model paper हैं, बिल्कुल इसी पैटर्न के आधार पर आपके आगे भी इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं इस एग्जाम में। तो दोस्तों आ, आपको वीडियो को एंड तक वॉच करना है। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन देख रहे हो स्क्रीन के सामने, कालबेलिया नृत्य राजस्थान के किस जिले से हैं दोस्तों? ऑप्शन है हमारे जोधपुर, उदयपुर, अलवर और जैसलमेर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे कालबेलिया नृत्य जो दोस्तों राजस्थान के दोस्तों उदयपुर जिले से हैं। कहाँ से है दोस्तों? उदयपुर जिले से। ऑप्शन हमारे बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, बगरू की छपाई राजस्थान के किस हिस्से से है? दोस्तों बगरू की जो छपाई है वो राजस्थान के किस हिस्से से हिस्से से हैं? ऑप्शन है दोस्तों हमारे जयपुर, भरतपुर, झालावाड़, नागौर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे राजस्थान बगरू की जो छपाई है दोस्तों वो राजस्थान के जयपुर वाले हिस्से से है दोस्तों। ऑप्शन हमारे एक करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, बाला किला कहाँ स्थित है दोस्तों? ऑप्शन है हमारे जालोर, सवाई माधोपुर, अलवर या फिर बारा। तो दोस्तों जो बाला किला है वो दोस्तों हमारे अलवर में स्थित है दोस्तों। कहाँ पर स्थित है? अलवर में। ऑप्शन हमारे सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में सबसे लंबे समय तक किसने मुख्यमंत्री पद पर कार्य किया है दोस्तों? राजस्थान में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री पद पर किन्होंने कार्य किया है दोस्तों? ऑप्शन है हमारे टीकाराम पालीवाल, वसुंधरा राजे, अशोक गहलोत या फिर दोस्तों लास्ट है हमारे मोहनलाल सुखाड़िया। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे मोहनलाल सुखाड़िया जो थे दोस्तों, उन्होंने राजस्थान में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री पद पर कार्य किया है दोस्तों। ऑप्शन हमारे डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, दौलत राम सारण को राजस्थान में संबोधित किया जाता है ये कहकर। दोस्तों दौलत राम सारण को राजस्थान में किस नाम से संबोधित किया जाता है दोस्तों? ऑप्शन हमारे महात्मा, किसानों का मसीहा, बाबूजी या फिर राजा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे दौलत राम सारण को राजस्थान में जो दोस्तों महात्मा कहकर संबोधित किया जाता है दोस्तों। क्या कहकर किया जाता है? महात्मा कहकर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान विकास पार्टी की स्थापना की थी दोस्तों। राजस्थान पार्टी, राजस्थान विकास पार्टी की जो स्थापना है वो किसने की? ऑप्शन है दोस्तों हमारे ब्रजमोहन लाल शर्मा ने, बूटा सिंह ने, हीरालाल शास्त्री ने या फिर छोटू राम ने। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे जो राजस्थान विकास पार्टी की जो स्थापना है दोस्तों वो हमारे बूटा सिंह ने की है दोस्तों। किसने की? बूटा सिंह ने। ऑप्शन हमारे बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, चौदहवीं राजस्थान विधानसभा के सभापति कौन है दोस्तों? चौदहवीं राजस्थान विधानसभा विधानसभा के जो सभापति है कौन है दोस्तों? ऑप्शन है हमारे सुमित्रा सिंह, रामनिवास मिर्धा, कैलाश मेघवाल या फिर शांतिलाल चपलोत। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे चौदहवीं राजस्थान विधानसभा के जो सभापति हैं दोस्तों वो हमारे कैलाश मेघवाल हैं। ऑप्शन हमारे सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में वर्षा का समय कितनी बार होता है दोस्तों? राजस्थान में वर्षा का जो समय है वो कितनी बार है? ऑप्शन है दोस्तों हमारे दो बार, एक बार, तीन बार या फिर या फिर दोस्तों लास्ट है हमारे चार बार। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे राजस्थान में जो वर्षा का समय है दोस्तों वो हमारे दो बार है। ऑप्शन हमारे एक करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राज इंदिरा गांधी नहर की आवश्यकता हुई दोस्तों। इंदिरा गांधी नहर का निर्माण करने की किस क्यों आवश्यकता हुई दोस्तों? ऑप्शन है हमारे बरसात बरसात से, सर्दी से, पानी के अभाव से या फिर अत्यधिक गर्मी से। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे इंदिरा गांधी नहर की जो आवश्यकता हुई वो दोस्तों पानी के अभाव के कारण दोस्तों, क्योंकि गंगानगर और जो हनुमानगढ़ है जो हमारे रेगिस्तान है दोस्तों थार का मरुस्थल, वहाँ पर पानी पानी की कमी होने के कारण गंगा गंगा नहर इंदिरा गांधी नहर का निर्माण करवाया गया था दोस्तों। ऑप्शन हमारे सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर, पानी के अभाव के कारण इंदिरा गांधी नहर की आवश्यकता हुई दोस्तों। अगला प्रश्न दोस्तों, इसी प्रकार का हमारे जो Bstc का एग्जाम है आठ तारीख को इसी प्रकार का पैटर्न रहने वाला है दोस्तों। क्वेश्चन देखते हैं अपन, लूणी नदी का उद्गम स्थान निम्न जिलों में है दोस्तों। ऑप्शन है दोस्तों हमारे लूणी नदी का जो उद्गम स्थल है वो कौन से जिले से लूणी नदी का उद्गम हुआ दोस्तों? ऑप्शन है हमारे नागौर, अजमेर, टोंक या फिर चुरू। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे लूणी लूणी नदी का जो उद्गम स्थान है दोस्तों वो हमारे अजमेर अजमेर में नागपाड़ से दोस्तों। कहाँ से है? नागपाड़ से। तो ये भी ध्यान रखना दोस्तों, नागपाड़ से, नागपाड़ जो कि अजमेर में स्थित है दोस्तों, यहाँ से लूणी नदी का उद्गम हुआ है दोस्तों। ऑप्शन हमारे बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध चांद बावड़ी स्थित है दोस्तों।
चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? ऑप्शन है दोस्तों हमारे कोटा, भरतपुर, अलवर या फिर दौसा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे प्रसिद्ध चांद बावड़ी जो है दोस्तों वो हमारे दौसा जिले में स्थित है दोस्तों। कहाँ पर स्थित है? दौसा में। ऑप्शन हमारे डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में किस शहर को नीला शहर कहा जाता है दोस्तों? राजस्थान में नीला शहर किसे कहते हैं दोस्तों? ऑप्शन है हमारे उदयपुर, अजमेर, जोधपुर या फिर बीकानेर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे जो नीला शहर है यानी कि दोस्तों ब्लू सिटी जो है दोस्तों वो हमारे जोधपुर जिले को कहते हैं दोस्तों। किसे कहते हैं? जोधपुर को कहते हैं नीला शहर या ब्लू सिटी। ऑप्शन हमारे सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, गार्डन बड़ा बाग स्थित है दोस्तों। गार्डन बड़ा बाग कहाँ स्थित है? ऑप्शन है हमारे जैसलमेर, भीलवाड़ा, झालावाड़ या फिर हनुमानगढ़। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे बड़ा बाग जो है दोस्तों वो हमारे जैसलमेर में स्थित है दोस्तों। कहाँ पर स्थित है? जैसलमेर में। ऑप्शन हमारे एक करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, विजय सिंह पथिक राजस्थान के स्वतंत्रता सेनानी, उन्होंने एक समाचार पत्र निकाला जो इस नाम से जाना जाता है दोस्तों। विजय सिंह पथिक ने राजस्थान उन्होंने जो एक समाचार पत्र निकाला दोस्तों वो उस समाचार पत्र का नाम क्या था दोस्तों? ऑप्शन है हमारे राजस्थान केसरी, नवीन राजस्थान, प्रभात या फिर राजस्थान पत्रिका। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे विजय सिंह पथिक जो कि राजस्थान के स्वतंत्रता सेनानी है दोस्तों, उन्होंने एक समाचार पत्र निकाला था, उसका जो नाम है दोस्तों वो हमारे राजस्थान केसरी है। ऑप्शन हमारे एक करेक्ट हो जाएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, हबीब तनवीर की फिल्म चरणदास चोर राजस्थान के किस लेखक द्वारा लिखी गई? दोस्तों हबीब तनवीर की जो फिल्म है चरणदास चोर वो राजस्थान के किस लेखक द्वारा लिखी गई है दोस्तों? ऑप्शन हमारे मालचंद तिवारी द्वारा, हरीश भादानी द्वारा, विजयदान देता द्वारा या फिर अर्जुन देव चारण द्वारा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे हबीब तनवीर की जो फिल्म है चरणदास चोर वो राजस्थान के दोस्तों विजयदान देता द्वारा लिखी गई है दोस्तों। किसके द्वारा? विजयदान देता के द्वारा। ऑप्शन हमारे सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में निम्न में से किसे पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है दोस्तों? राजस्थान में निम्न में से किसे पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है दोस्तों? ऑप्शन हमारे कोमल कोठारी, विजय शंकर व्यास, नटवर सिंह या फिर दोस्तों लास्ट है हमारे नरेश चंद्र। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे जो दोस्तों राजस्थान में जो दोस्तों पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया दोस्तों वो हमारे नरेश चंद्र को किया गया दोस्तों। किसे किया गया है? नरेश चंद्र को। ऑप्शन हमारे डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, कमलेश भटनागर। दोस्तों कमलेश नागरकोटी भारत अंडर 19 के विश्व कप में खेला है निम्न वर्ष में। दोस्तों कमलेश नागरकोटी भारत अंडर 19 के विश्व कप में खेला था। दोस्तों वह कब खेला था? ऑप्शन है दोस्तों हमारे 2016, 2015, 2018। तो दोस्तों और दोस्तों लास्ट ऑप्शन है हमारे 2014। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे कमलेश नागरकोटी भारत अंडर 19 के विश्व कप में जो खेला था दोस्तों वो हमारे 2018 में खेला था। कब खेला था? 2018 में। ऑप्शन हमारे सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के शुष्क रेगिस्तान में भारत अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है दोस्तों, किसके साथ साझा करता है? ऑप्शन है दोस्तों हमारे नेपाल, चीन, पाकिस्तान या फिर अफगानिस्तान। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे राजस्थान के शुष्क रेगिस्तान में भारत अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है दोस्तों, वो हमारे पाकिस्तान के साथ साझा करता है। किसके साथ साझा करता है? पाकिस्तान के साथ। ऑप्शन हमारे सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, उत्तरी अरावली क्षेत्र में राजस्थान का निम्न जिला सम्मिलित है दोस्तों। उत्तरी अरावली क्षेत्र में राजस्थान का निम्न जिला सम्मिलित है। ऑप्शन है दोस्तों हमारे दौसा, सिरोही, अजमेर या फिर टोंक। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे उत्तरी अरावली क्षेत्र में राजस्थान का जो दोस्तों अजमेर जो अजमेर जो है दोस्तों वो हमारे जिला सम्मिलित है दोस्तों उत्तरी अरावली क्षेत्र में। ऑप्शन हमारे सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, पंचायती राज व्यवस्था का आरंभ भारत में राजस्थान के नागौर से किस वर्ष में हुआ था दोस्तों? दोस्तों पंचायती राज व्यवस्था का जो आरंभ हुआ था भारत में वो राजस्थान के नागौर में नागौर में हुआ था दोस्तों, नागौर से हुआ था। लेकिन किस वर्ष में हुआ था दोस्तों? ऑप्शन है हमारे उन्नीस सौ अट्ठावन में, उन्नीस सौ उनसाठ में, उन्नीस सौ सत्तावन में या फिर उन्नीस सौ छप्पन में। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे पंचायती राज व्यवस्था का जो आरंभ है भारत में राजस्थान के नागौर से हुआ था दोस्तों। और वो कब हुआ था दोस्तों? दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसाठ को हुआ था दोस्तों। कब हुआ था? दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसाठ को। तो दोस्तों ऑप्शन हमारे बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, मीणा समुदाय का परंपरागत नेता इस नाम से जाना जाता है दोस्तों। जो मीणा जाति का जो परंपरागत नेता होता है दोस्तों वो किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन हमारे पटेल, भगत, कर्मा या फिर मुकदम। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे मीणा समुदाय का जो परंपरागत नेता होता है दोस्तों वो उसे पटेल के नाम से जाना जाता है दोस्तों। किसके नाम से जाना जाता है? पटेल के नाम से। ऑप्शन हमारे एक करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय राजमार्ग, राष्ट्रीय मार्ग संख्या आठ जो दिल्ली को मुंबई से जोड़ता है, राजस्थान से गुजरता है, ये राजस्थान में कितने किलोमीटर का है दोस्तों? जो राज एन एच आठ है दोस्तों, जो कि दिल्ली को मुंबई से जोड़ता है और राजस्थान से गुजरता है दोस्तों, ये राजस्थान में कितने किलोमीटर का है दोस्तों? ऑप्शन हमारे 700 किलोमीटर, 560 किलोमीटर, 688 किलोमीटर या फिर दोस्तों 720 किलोमीटर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे जो 700 किलोमीटर है दोस्तों हमारे राजस्थान में एन एच संख्या आठ की जो लंबाई है दोस्तों वो राजस्थान में जो करेक्ट लंबाई है दोस्तों वो हमारे 704 दोस्तों सात सौ चार पॉइंट पिचासी किलोमीटर है, सात सौ चार पॉइंट पिचासी किलोमीटर है दोस्तों। लेकिन हमारे यहाँ पे यहाँ पर दोस्तों सात सात सौ दे रखा तो सात सौ ऑप्शन हमारे एक करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना हुई दोस्तों राजस्थान में केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष में हुई थी दोस्तों? ऑप्शन हमारे 2007, 2008, 2009 या फिर 2011। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे राजस्थान में जो दोस्तों केंद्रीय विश्वविद्यालय की जो स्थापना हुई थी दोस्तों वो हमारे 2009 में हुई थी दोस्तों। कब हुई थी? 2009 में। ऑप्शन हमारे सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2017 का साहित्य अकादमी दिल्ली का राजस्थानी पुरस्कार किसे मिला था दोस्तों? 2017 का जो साहित्य अकादमी दिल्ली का राजस्थानी पुरस्कार किसे मिला दोस्तों? ऑप्शन हमारे बी एल व्यास, अंबिका दत्त को, हेतु को या फिर दोस्तों नीरज डालिया को। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे वर्ष 2017 का जो साहित्य अकादमी दिल्ली का राजस्थानी पुरस्कार जो है दोस्तों वो हमारे नीरज डालिया को मिला था दोस्तों। किसे मिला था? नीरज डालिया को। ऑप्शन हमारे डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, वनस्थली विद्यापीठ की स्थापना निम्न में से किस वर्ष में हुई दोस्तों? ऑप्शन है हमारे 1934 में, 1935 में, 1936 में या फिर 1937 में। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे वनस्थली विद्यापीठ की जो स्थापना है दोस्तों वो हमारे 1935 ईस्वी में हुई थी दोस्तों। कब हुई थी? 35 ईस्वी में, हीरालाल शास्त्री के द्वारा हुई थी दोस्तों। तो ऑप्शन हमारे बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान मानवाधिकार आयोग की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी दोस्तों? राजस्थान मानवाधिकार आयोग जो है दोस्तों उनकी जो पहली महिला अध्यक्ष थी वो कौन थी? ऑप्शन है दोस्तों हमारे कांता कुमारी भटनागर, प्रभा ठाकुर, नरेंद्र कंवर या फिर उषा मीणा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे राजस्थान मानवाधिकार आयोग की जो पहली महिला अध्यक्ष थी दोस्तों वो हमारे कांता कुमारी भटनागर थी दोस्तों। कौन थी? कांता कुमारी भटनागर। ऑप्शन हमारे एक करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान की प्रथम महिला मुख्य सचिव थी। दोस्तों राजस्थान की जो प्रथम महिला मुख्य सचिव थी वो कौन थी? दोस्तों ऑप्शन है हमारे मीनाक्षी हुजा, कुशाल सिंह, ओतिमा बोदरिया, अमरजीत कौर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे राजस्थान की जो प्रथम महिला मुख्य सचिव थी दोस्तों वो हमारे कुशाल सिंह थी दोस्तों। कुशाल सिंह थी, कौन थी? कुशाल सिंह। ऑप्शन हमारे बी करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। और जो है कुशाल सिंह जो थी दोस्तों ये हमारे इनका जो जन्म हुआ था दोस्तों वो हरियाणा में हरियाणा में हुआ था दोस्तों। कहाँ पर हुआ था? हरियाणा में। ऑप्शन हमारे बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, हेला ख्याल हेला ख्याल दंगल राजस्थान के किस जिले में प्रसिद्ध है दोस्तों? हेला ख्याल दंगल जो है दो, दोस्तों राजस्थान के किस जिले में प्रसिद्ध है? ऑप्शन है दोस्तों हमारे दौसा, जयपुर, बीकानेर या फिर पाली। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे हेला ख्याल दंगल जो दोस्तों वो हमारे दौसा जिले से जिले में प्रसिद्ध है दोस्तों। कहाँ पर प्रसिद्ध है? दौसा जिले में। ऑप्शन हमारे एक करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, पिछवई कला संबंधित है दोस्तों। पिछवई पिछवई कला जो है दोस्तों किससे संबंधित है? ऑप्शन है दोस्तों हमारे मीराबाई से, राम सीता से, महादेव से या फिर श्री कृष्ण से। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे पिछवाई कला जो है दोस्तों वो हमारे श्री कृष्ण से संबंधित है दोस्तों। किससे संबंधित है? श्री कृष्ण से। तो दोस्तों ऑप्शन हमारे डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम घनत्व वाले जिले कौन कौन से हैं दोस्तों? ऑप्शन हमारे बीकानेर बीकानेर व बाड़मेर, जैसलमेर व बाड़मेर, जैसलमेर व बीकानेर, जैसलमेर व चुरू या फिर दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में जो न्यूनतम घनत्व वाले जो जिले हैं दोस्तों वो हमारे जैसलमेर और बाड़मेर दोस्तों। कौन कौन है? जैसलमेर और बाड़मेर। ऑप्शन हमारे बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का प्रथम पवन ऊर्जा षड्यंत्र स्थापित किया गया। दोस्तों राजस्थान का जो प्रथम ऊर्जा षड्यंत्र है वो कहाँ पर स्थापित किया गया? ऑप्शन है दोस्तों हमारे अमर सागर जैसलमेर में, बीटड़ी जोधपुर में, देवगढ़ प्रतापगढ़ में या फिर मोहनगढ़ जैसलमेर में। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे राजस्थान का जो प्रथम पवन ऊर्जा षड्यंत्र जो स्थापित किया गया दोस्तों वो हमारे अमर सागर जैसलमेर में किया गया किया गया दोस्तों। कहाँ पर किया गया? अमर सागर जैसलमेर में। और कब किया गया था दोस्तों? ये हमारे उन्नीस सौ निन्यानवे में किया गया था दोस्तों। कब किया गया? उन्नीस सौ निन्यानवे में। तो दोस्तों यहाँ ऑप्शन हमारे एक करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, बारी आभूषण पहना जाता है दोस्तों। बारी आभूषण स्त्रियों द्वारा कहाँ पर पहना जाता है दोस्तों? ऑप्शन हमारे गले में, नाक में, कानों में या फिर कलाई में। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे बारी आभूषण जो है दोस्तों वो हमारी स्त्रियों द्वारा नाक में पहना जाता है दोस्तों। कहाँ पर पहना जाता है? नाक में। ऑप्शन हमारे बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, महाराणा प्रताप का राजतिलक कहाँ हुआ था दोस्तों? ऑप्शन है हमारे चावंड में, गोगुंदा में, उदयपुर में या फिर कुंभलगढ़ में। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे महाराणा प्रताप का जो दोस्तों राज राज तिलक है वो गोगुंदा में हुआ था दोस्तों। कहाँ पर हुआ था? गोगुंदा में। ऑप्शन हमारे बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे रतन सिंह ने अपने दरबार से निकाल दिया था दोस्तों तथा बाद में वह अलाउद्दीन खिलजी की शरण में चला गया। तो दोस्तों ऑप्शन हमारे सुंदरलाल, मदनलाल, रघुजी या फिर चेतन राघव। तो दोस्तों जो चेतन राघव राघव था दोस्तों जिसे रतन सिंह ने अपने दरबार से निकाल दिया था दोस्तों और वह बाद में कहाँ पर चला गया था? अलाउद्दीन खिलजी की शरण में चला गया था दोस्तों। ऑप्शन हमारे डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में भोमट क्षेत्र संबंधित है दोस्तों। राजस्थान में जो भोमट क्षेत्र है वो किस जिले से संबंधित है दोस्तों? ऑप्शन है हमारे उदयपुर से, बांसवाड़ा से, भीलवाड़ा से या फिर अलवर से। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे राजस्थान में जो भोमट क्षेत्र है दोस्तों वो हमारे उदयपुर से संबंधित है दोस्तों। कहाँ से संबंधित है? उदयपुर से। ऑप्शन हमारे एक करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, प्रथम राजस्थानी फिल्म का नाम क्या था दोस्तों? जो हमारे राजस्थान राजस्थान की जो प्रथम राजस्थानी फिल्म है उसका नाम क्या था दोस्तों? ऑप्शन हमारे निजरानो, बाबूसारी लाडली, बाई चली सासरिये, मारी प्यारी चनना। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे राजस्थान की जो प्रथम राजस्थानी फिल्म का जो नाम है दोस्तों वो हमारे निजरानो है। क्या है दोस्तों? निजरानो। ऑप्शन हमारे एक करेक्ट हो जाएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में सर्वाधिक बार शपथ किसने ली? दोस्तों राजस्थान में मुख्यमंत्री के रूप में सर्वाधिक बार शपथ किसने ली? तो दोस्तों ऑप्शन है हमारे मोहनलाल सुखाड़िया एवं हरिदेव जोशी, हरिदेव जोशी एवं भैरव सिंह शेखावत, भैरव सिंह शेखावत एवं हीरालाल देवपुरा ने, या फिर दोस्तों लास्ट ऑप्शन है हमारे शिवचरण माथुर एवं हरिदेव जोशी ने। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में सर्वाधिक बार जो शपथ ली है दोस्तों वो हमारे हरिदेव जोशी एवं भैरव सिंह शेखावत ने ली थी दोस्तों। किसने ली थी? हरिदेव जोशी एवं भैरव सिंह शेखावत ने। ऑप्शन हमारे बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, डेगाना क्षेत्र राजस्थान में किस खनिज के लिए जाना जाता है दोस्तों? जो डेगाना क्षेत्र है जो कि राजस्थान में नागौर जिले में स्थित है दोस्तों, वो किस खनिज के लिए जाना जाता है दोस्तों? ऑप्शन हमारे मैग्नीज के लिए, कोयला के लिए, टंगस्टन के लिए या फिर लोहा लोहा अयस्क के लिए। तो दोस्तों जो डेगाना क्षेत्र है राजस्थान में वो दोस्तों हमारे टंगस्टन के लिए जाना जाता है दोस्तों। किसके लिए जाना जाता है? टंगस्टन के लिए। ऑप्शन हमारे सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के गांधी के रूप में किसे जाना जाता है दोस्तों? राजस्थान का गांधी किसे कहते हैं दोस्तों? ऑप्शन हमारे भोगीलाल पांडे, गोकुल भाई भट्ट, जानकी लाल या फिर दामोदर व्यास। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे राजस्थान के गांधी जो दोस्तों वो हमारे गोकुल भाई भट्ट को जाना जाता है दोस्तों। किसके रूप में जाना जाता है दोस्तों? राजस्थान के गांधी के रूप में दोस्तों गोकुल भाई भट्ट को जाना जाता है। ऑप्शन हमारे बी करेक्ट हो जाएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का एकमात्र पक्षी चिकित्सालय कहाँ स्थित है दोस्तों? राजस्थान का जो एकमात्र पक्षी चिकित्सालय है वो कहाँ पर है दोस्तों? ऑप्शन है हमारे जयपुर में, अजमेर में, कोटा में या फिर जोधपुर में। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे राजस्थान का जो एकमात्र पक्षी चिकित्सालय जो है दोस्तों वो हमारे जयपुर में स्थित है दोस्तों। कहाँ पर स्थित है? जयपुर में। ऑप्शन हमारे एक करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, लाल बाग क्या है दोस्तों? ऑप्शन हमारे चिड़िया का नाम, किसानों पर आरोपित कर, तोप का नाम या फिर मानसिंह के हाथी का नाम। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे लाल बाग जो है दोस्तों वो हमारे किसानों पर आरोपित कर है दोस्तों। क्या है? किसानों पर आरोपित कर है दोस्तों ये। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा हमारे ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, शब्द राजस्थान का पहली बार प्रयोग निम्न इतिहासकार द्वारा किया गया दोस्तों। राजस्थान शब्द का जो पहली बार प्रयोग है वो किस किसके द्वारा किया गया दोस्तों? ऑप्शन हमारे टोड टोड के द्वारा, जी एन शर्मा के द्वारा, जी सी पांडे के द्वारा या फिर सतीश चंद्र के द्वारा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे राजस्थान शब्द का जो पहली बार प्रयोग है दोस्तों वो हमारे कर्नल टोड द्वारा किया गया दोस्तों, कर्नल जेम्स टोड टोड द्वारा किया गया है। ऑप्शन हमारे एक करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, कालीबंगा जो ऐतिहासिक स्थान है वह राजस्थान के किस जिले में स्थित है दोस्तों? ऑप्शन है हमारे बीकानेर, गंगानगर, बाड़मेर या फिर जोधपुर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे कालीबंगा जो है दोस्तों वो हमारे कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो दोस्तों ये जो है दोस्तों हमारे हनुमानगढ़ में स्थित है दोस्तों। कहाँ पर स्थित है? हनुमानगढ़ में। तो इसमें दोस्तों हमारे ऑप्शन में हनुमानगढ़ नहीं दे रखा तो ध्यान रखना दोस्तों। ये जो है कालीबंगा जो है दोस्तों हमारे हनुमानगढ़ जिले में स्थित है दोस्तों। कहाँ पर स्थित है? हनुमानगढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताम्र संस्कृति के चिन्ह किस जिले में उपलब्ध है दोस्तों? ऑप्शन है हमारे उदयपुर, कोटा, बूंदी या फिर अलवर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे ताम्र संस्कृति के जो चिन्ह है दोस्तों वो हमारे उदयपुर जिले में उपलब्ध है दोस्तों। कहाँ पर उपलब्ध है? उदयपुर में। ऑप्शन हमारे एक करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, सिरवी जाति खेती से जुड़ी है, यह अधिकांश किस जिले में पाई जाती है दोस्तों? जो सिरवी जाति है वो खेती से जुड़ी हुई है, ये अधिकांश किस जिले में पाई जाती है दोस्तों? ऑप्शन है हमारे कोटा, जयपुर, जोधपुर या फिर दोस्तों भरतपुर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे सिरवी जाति जो खेती से जुड़ी हुई है दोस्तों, ये अधिकांश जोधपुर जिले में पाई जाती है दोस्तों। कहाँ पर पाई जाती है? जोधपुर जिले में। ऑप्शन हमारे सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, मेवाड़ के सिसोदिया सिसोदिया को निम्न माना जाता है दोस्तों। मेवाड़ के सिसोदिया को किसकी संतान माना जाता है दोस्तों? ऑप्शन है हमारे सूर्यवंशी, चंद्रवंशी, अग्निवंशी या फिर नागवंशी। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे मेवाड़ की जो सिसोदिया है दोस्तों उनको सूर्यवंशी की संतान माना जाता है दोस्तों। किसकी संतान माना जाता है दोस्तों? सूर्यवंशी की। और ये किसने कहा था दोस्तों? तो ये कहा था दोस्तों हीरा गौरीशंकर हीराचंद ओझा जो थे उन्होंने कहा था दोस्तों कि जो मेवाड़ के जो सिसोदिया है वो दोस्तों सूर्यवंशी की संतान है। अगला क्वेश्चन, राजस्थानी राजस्थानी की जो पहली या औपचारिक व्याकरण लिखी गई है दोस्तों किनके द्वारा लिखी गई है? ऑप्शन है हमारे जय सीमा सिद्ध राजा के द्वारा, उद्योतन सूर्य के द्वारा, भोज के द्वारा या फिर हेमचंद्र सूरी के द्वारा। दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे राजस्थानी की जो पहली या औपचारिक व्याकरण है दोस्तों वो हमारे जय सिम जय सीमा सिद्धराजा के द्वारा लिखी गई है दोस्तों। ऑप्शन हमारे ए करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, संगीत के जयपुर घराने के प्रसिद्ध जो संगीतकार कौन जाने जाते हैं दोस्तों? जो जयपुर घराने के जो प्रसिद्ध संगीतकार है वो किसे का किसे जाना जाता है दोस्तों? किस किसे जाना, जाना जाता है? ऑप्शन है हमारे भीमसेन जोशी, जसराज, गिरजा देवी या फिर मल्लिका अर्जुन मंसूर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे संगीत के जयपुर घराने के जो प्रसिद्ध संगीतकार है दोस्तों वो हमारे मल्लिकार्जुन मंसूर जाने जाते हैं दोस्तों। ऑप्शन हमारे डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आज की क्लास का हमारे जो model paper है, model paper का जो दोस्तों लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, राजस्थान की फड़ चित्रकारी चित्रकला के किस स्कूल से जुड़ी है दोस्तों? राजस्थान की जो फड़ चित्रकारी है वो चित्रकला के किस स्कूल से जुड़ी है दोस्तों? ऑप्शन है हमारे जयपुर, कोटा, मेवाड़ या फिर बीकानेर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा हमारे राजस्थान की जो फड़ चित्रकारी है दोस्तों वो चित्रकला के मेवाड़ स्कूल से जुड़ी हुई है दोस्तों। कहाँ किससे जुड़ी हुई है? मेवाड़ स्कूल से। ऑप्शन हमारे सी करेक्ट हो जाएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे जो है model paper 2018 का जो model paper है वो कंप्लीट हो गया दोस्तों। तो यहाँ तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसी और भी क्लासेस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, जिससे हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नई क्लास में।